गुड मॉर्णिंग अब्रिवन दिस इज मनिशा वलकम बैक टू मैं चैनल अभी मॉर्णिंग के ग्यारा बज़े हैं और आज मैं जन्दी उट रही थी छे बज़े उट गई थी इसलिए सारा काम टाइम पर हो गया जबकि मैंने दीरे-दीरे काम किया है क्योंकि आज से ज्यादा ठीक नहीं रह पाती है एक दो दिन अच्छे से काम किया फिर तीसरे चौते दिन मुझे कुछ ना कुछ होने लग जाता है आज कुछ ऐसा खास नहीं हो रहा है कि मैं आपको बताओं ये प्रॉब्लेम है लेकिन आलश है या निलसी आ रही है मुझे पता नहीं चल रहा है रात को सोई भी हो अच्छे से तो आज तोड़ा सा लो फिल करें उसलिए मैंने बहुत दीरे-दीरे काम किया है फिर भी अभी तक सारा कुछ हो गया सिर्फ लंच बनाना बागी वह मेरा बिल्कुल भी मन नहीं हो रहा है इसलिए आज मैंने बोला है कि बाहर से कुछ और काम करने वाली हो जैसे मैं घूम के आये थी तो बहुत सारे कप्रे में रखी हूं बाहरी और मैं देख रही हूं ना एक छोटा सा चुहा इधर से घूंदा है तो मुझे डर लग रहा है कि यह चुहा कप्रे को काटना दे पहले मेरे घर मेरे घर में दिख रहा था लेकिन अभी मैं 4-5 दिन उसे देखते हूं यह धरुधर घूंदा है एक छोटा सा है चुहा छिप के लिए कौक्रोच यह सब कहां से आ जाते हैं मुझे पता नहीं चलता कि इतनी भी साफ सफाई करो और छोटी से जगह से यह लोग आ जाते हैं अंदर इसको मैं भगाने की हार मैं इसलिए कुछ में प्रेस करता है और कई कप्रे ऐसे हैं जिसमें वीडियो शुट करने होती हैं कहीं सारियां रखी हुई है तो आज मुझे डर लग रहा है तो पहले मैं से बैग में पैक करूंगी और उसके बास फिर दूसरा कुछ देखती हूं कैसे करना है रात को सूने से पहले ही मैंने सोच लिया था कि सुबर उते हैं यह काम पहले फिनिश करूँड़े लेकिन ऐसा वह नहीं पाता है सुबह जब उठो तब यह काम बहुत ज्यादा हो जाता सब्सक्राइब किया जो कि रात को भी किया था तो वह नहीं पाया किसी तागलबस तो हो किया उसके बाद से मैंने एक ब्लॉज है जो मैंने इससे पहले वाली वीडियो में आपको दिखाई थी तो उसके अंदर बनाई ब्रेफर्ष्ट बनाया नहादों के पूजा बाठ किया तो बहुत सारा काम हो जाता है और एक बात है कि मैंने बैग में कपड़े पैक के इसलिए भी नहीं रखी क्या थीट करवाना हो था तो इसलिए मैंने खाली करके रखावा थीट करवाते ही रखोंगी यह सफा बात में कैरी करके ऐसे उठा तो नहीं सकते कि इतना है तो इसमें कपड़े या कुछ भी तो इतना ही रखेंगे और छे महिने में यह खराब हो गया कि इसे ठीक करवाने के लिए या तो चान नहीं चौक जाओ नहीं तो सायद उत्कम नगर में है या कहीं भी लेके जाना है इसलिए एक महिने से इसे मैंने खाली करके रखा हुआ है और किसी पास अब टाइम नहीं मिल राए कि जाए ठीक करवाने के लिए इतने महिंगी चीजों में भी यह लोग इस तरह से करते हैं और छे महिने भी नहीं चला सहीं से चैन पगेड़ा तो अभी ठीक है लेखो यह बिलकुल भी उपड़ नहीं होता है इतना तक ही आता है और ज्यादा जोर जवर्गस्ति करने से यह तूट भी सकता है मुझे लगता है तूट के हाथ में ना आ जाए अब प्रपश नो पर दो बहुत ज़्यादा रखने के लिए इतना आएगा भी ने इस बैग में पहले मैं सारी ओं को रख देती हूं कि वाली सारे आहे देशने ने के यह बनाने की परपस से इस तरह से बैग में पैक करते हैं क्यों ने तो बहुत ज़्यादा खोलना परता जितने कप्रे बैग में आयो वो मैंने रख दिया सिर्दर्थ बना हुआ था कि कहीं थोड़ा बहुत काट ना दे तो चलो एक काम तो पूरा हुआ अब चल के देखते हैं किचन में वहां भी कुछ करना है यह सारी सब्जियां मैंने कल ली थी कल दो नहीं पाई थी आसुबै क कि दूखे सुखने के लिए छोड़ा था इसी को फ्रिज में रखने आई हूं कि प्याज को तो ऐसे ही रख दिया बारिश में प्याज आलू दोने से वह जल्दी खराब हो जाता है लेकिन इन सब्जियों को तो फ्रिज में रखना है तो मैं अगर दोए नहीं रखती हूं अब लग रहा है मुझे की पानी इसका अच्छे से सुख चुका है तो रखना पड़ेगा तो अब यह सब्जी दूखे फ्रिज में नहीं रख पाई क्योंकि साम को मुझे जाना था अपनी फ्रेंड के दर कुछ ब्यूटी वर्क था जैसे व्याक्शिं वगरा करवाई मैं तो फिर अंदर पड़ी पड़ी और खराम हो जाएं यह निकाल के मैं रख लिया है अभी साड़त के लिए खीडा थोरी देर में काटूं की अभी टाइम ज्यादा नहीं हुआ सारे 12 बजे हैं आज खाना नहीं बना रही इसलिए लिए लग रहा है कि हाँ टाइम है इस बाहर से तो अच्छा नहीं लगता है खाने में मेरे साथ ज्यादा तर होता है कि सब जगे की चीजे मुझे अच्छी नहीं लगती या बहुत ज्यादा मसाले तेल इस तरह इसके होते नहीं जाता है आप बहुत ज्यादा हो जाता है वह बिल्कुल आप नहीं खा सकते तो ऐ अभी कई बार हुआ है अभी फ्लिप कार्ट से एक पार्सल आया है क्या है इसमें मुझे भी पता नहीं क्योंकि चार पार चीजे एक बार में हुआ ही है तो पहले कैसा है बेड़ सिट है मैं ओपन करके दिखाती हूं आप लोगों को भी सिंगल बार का वेड़ सिट है और तिनों कवर भी इसमें एक ही है मुझे तो लगा कि कलर और प्रिंट अच्छा है जैसा दिखाया था फैब्रिक कॉर्टन में थोड़ा सा मिक्स मुझे लग रहा है थोड़ा तो कॉर्टन हंद्रेड परसंट नहीं है थोड़ा सा मिक्स है और एक पिलो कवर और इसमें वाश करने के बाद भी पता चलेगा कि कलर इसका फैड़ होता है या ऐसा ही रहता है वोटन में थोड़ा बहुत जाता है बड़ यह 100% नहीं है मुझे लग रहा है ऐसा चार पांख चमस दही निकाल के फेट देती हूँ अच्छे से और हरी मिर्च काटली है मैंने बुंदी डाल दूंगी और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और जीरा पाउडर डाल के मिक्स कर देंगे सको बन जाये दाराईटा गरम पानी करके इसमें बुंदी डाल दिया है अरी मिर्च तो डाली दिया है जीरा पाउडर कामला नमक डाल दिया नमक और बुंदी डाल दिया अब सबको मिक्स कर देंगे अच्छे से कई लोग तो इसमें तर्का भी लगाते हूं लेकिन मैं ऐसे ही रखने वाले हूं कर सकते हूं घंशो सकथे लेकिन मैं अधम को मार्राज था जबाशा रखना लुका कुछ करेचाnd के टेंगे से हुए है च 알uliflower पूलक से कर सकते हूं जाएं खेंगे परसे टाहरा हुए है। कब से मैं वेट कर रहे थी कि ऐसा कुछ लेके आएंगे जिसे हमारा लंच का काम हो जाएगा लेकिन ऐसा कुछ मिला नहीं तो ये क्या सब लेके आए ये तो अभी काम नहीं इससे चलने वाला है और टाइम भी बहुत जादा हो गया दो बज गए हैं जल्दी में क्या बन जाएगा यही सोच रहे थी इसमें है पेस्ट्री और पेटीज है तो ये दोनों अभी काम नहीं आने वाला है इसको मैं रख देती हूं चाय के साथ पेटीज काम आ जाएगा साम को फिर से एक बार गर्म करना परेगा ठंडी ये सब चीजे खाई नहीं जाती पेस्ट्री को तो ऐसे फ्रिज में रख देते हैं मुझे कुछ समझ में नहीं आया सबजी तो इतनी जल्दी बन नहीं सकती थी क्योंकि उसकी कटिंग चॉपिंग करने में ही 15-20 मिनिट लग जाते हैं उसके बाद बनने में तो मैं फटा फट से आटा गुंद के रोटियां सेखने लगी और थोरी सी मोटी है ये इसको दोनों तरफ से अच्छे से से दे रही हूं और उस पे घी लगा दिया है और साथ में ये हैं आम का अचार और रायता जो कि मैंने पहले बनाया था बहुत काम आ गया ये और ज्य का मौसम है कहीं कुछ गिरा छोड़ दो तो बहुत जल्दी चीठियां आ जाती है अब यहां का काम पूरा हो गया आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और ज्यादा ज्यादा शेयर क कीजिए बहुत जल्द मिलते आप लोगों से एक नए वीडियो में नए टोपिक के साथ तक के लिए अपना ख्याल रखिए टेक केर बाबाई